नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे osil क्रीम के यूजेस के बारे में। इसमें कौन-कौन सी दवाई मिली हुई रहती है, क्या-क्या काम करती है और इसका उपयोग किस बीमारी में किया जाता है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो यह है osil क्रीम, यह एक एलोपैथिक मेडिसिन है। इसका उपयोग पाइल्स या बवासीर में किया जाता है। बवासीर में होने वाली सभी प्रकार की तकलीफ़ों में यह तुरंत आराम दिलाता है। अब आइए देखते हैं इसमें कौन-कौन सी दवाई मिली हुई रहती है और क्या-क्या काम करती है। तो इसमें जो सबसे पहली मेडिसिन है वो है कैल्शियम डॉप्सिलेट। यह एक कोगुलेंट है या एंटी हेमोरेजिक ड्रग है जो ब्लीडिंग को रोकती है। साथ ही साथ यह जो वेंस है उसको कॉन्ट्रैक्ट करती है और पाइल्स को ठीक करती है। इसके साथ में मिला हुआ रहता है हाइड्रोकार्टिसोन। हाइड्रोकार्टिसोन एक स्टेरॉइड है। यह वहाँ पर जो इन्फ्लामेशन होता है उसको कम करता है और सूजन को कम करता है। साथ में मिला हुआ रहता है लिग्नोकेन। यह एक एनेस्थेटिक ड्रग है। यह वहाँ पर जो दर्द और जलन खुजली वगैरह रहता है उसको यह शून्य करने का काम करता है, जिससे हमें दर्द या खुजली का एहसास नहीं होता। इसके साथ में मिला हुआ रहता है एलोवेरा और एलेंटोइन। यह एक मॉइस्चराइज़र है। यह वहाँ पर की चमड़ी को नर्म करती है, जो रूखापन होता है उसको कम करती है, जिससे इचिंग दर्द वगैरह में भी आराम मिलता है। तो ये सभी दवाई इस क्रीम के अंदर मिला हुआ रहता है। इसकी एम आर पी होती है निन्यानवे दशमलव सतहत्तर रुपये, यानी कि लगभग सौ रुपये की यह आती है। तो ये देखिए कुछ इस तरह की पैकिंग होती है अंदर में, और इसके साथ में ये एक एप्लीकेटर दिया हुआ रहता है। तो इस ट्यूब के ढक्कन को खोलकर इसको इसमें ऐसे फिट करना है और ये इसके कैप को निकालना है और इसमें कुछ इस तरह से ये छिद्र रहता है। तो फिर इसको एनस में हल्का सा पुश करके ट्यूब है उसको दबाकर दवाई को अंदर डालना है और थोड़ा सा आगे पीछे करना है, जिससे क्रीम अच्छी तरह से एनस के अंदर लग जाए, और थोड़ा सा बाहर में भी लगा सकते हैं तो और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके साथ में osil का कैप्सूल भी आता है, उसको भी साथ में सुबह शाम पंद्रह दिन तक ले सकते हैं तो और अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आज का यह वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।